नमस्कार दोस्तों, मैं सूरज कुमार और आप सभी का हमारे चैनल में स्वागत है। फाइनली जो कि सभी फ़ोन पे यूज़र को ऑप्शन मिल चुका है रेंट पेमेंट का, जिसके थ्रू आप अपने क्रेडिट कार्ड को यूज़ करके बैंक अकाउंट में बैलेंस ट्रांसफ़र कर सकते हैं या फिर वहां से आप अपने डेबिट कार्ड से पैसा जो कि बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे क्या है कि यहाँ पे आपको बहुत ज़्यादा चार्जेस देना पड़ता है। अगर आप एक हज़ार से दस हज़ार तक का अगर आप डेबिट कार्ड से भी पैसा ट्रांसफ़र कर सक करते हैं तो वहाँ पर आपको जो कि सेवेंटी फाइव रुपीज़ का चार्जेस देना पड़ता है। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि इसको आप कैसे यूज़ कर सकते हैं अगर आप करना चाहें, लेकिन यूज़ करने से पहले इस वीडियो को कंप्लीट देख लीजिए। मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं कि विदाउट इतना रुपये चार्जेस दिए हुए भी आप अपने क्रेडिट कार्ड से बैंक अकाउंट में बैलेंस कैसे ट्रांसफर कर सकते हैं और आपको इतना रुपये चार्जेस देने की जरूरत नहीं। अगर आप फ़ोन पे यूज़र हैं तो पहले इस वीडियो को आप देख लीजिए किस तरीके से आप इस फीचर को, इस ऑप्शन को आप यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो कर लेते हैं स्टार्ट। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। सिंपली क्या करना, अगर आप क्रेडिट कार्ड से रेंट पेमेंट करना चाहते हैं, सिंपली आपको अपने फ़ोन पे को ओपन कर लेना है। और जैसे ही आप अपने फ़ोन पे को ओपन करेंगे तो आप नीचे यहाँ स्लाइड करेंगे और नीचे स्लाइड करेंगे आप देखेंगे यहाँ पे न्यू रेंट पेमेंट, तो आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे, न्यू रेंट पेमेंट के ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद यहाँ पे कुछ आपको आपको वेट कर लेना है कुछ सेकेंड। उसके आप देख सकते हैं आपको यहाँ पे बताया जा रहा है डिटेल में कि कैसे आप जो है कि यहाँ पे रेंट पेमेंट क्रेडिट कार्ड से डेबिट कार्ड से कर सकते हैं। तो उसके बाद आपको सिंपली क्या करना है, यहाँ पे करने का आपको सिंपली क्या करना है, यहाँ पे गेट स्टार्टेड के ऊपर क्लिक कर देना। क्लिक करने देख सकते हैं फर्स्ट वाले ऑप्शन में यहाँ फर्स्ट स्टेप में आपको क्या करना है, यहाँ पे एंटर अमाउंट कर देना है। तो और यहाँ पे क्या मिनिमम आप जो ट्रांसफर रेंट पेमेंट करेंगे क्रेडिट कार्ड से या फिर डेबिट कार्ड से, आपको यहाँ मिनिमम आपको क्या अमाउंट जो होगा वो आपको मिनिमम जो है कि वन थाउजेंड यहाँ पे होना चाहिए। तो चलिए यहाँ से हम एक हज़ार पे कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ पे प्रॉपर्टी नाम में आप यहाँ पे नाम डाल सकते हैं, प्रॉपर्टी प्रॉपर्टी नाम में चलिए हम यहाँ पे नाम एंटर कर लेते हैं। नाम एंटर करने के बाद आप यहाँ से जो कि सेम में यहाँ पे ऑफिस या हम कुछ भी कर सकते हैं। उसका सिंपली क्या करना है, आपको कंटिन्यू पे कंटिन्यू करना है। उसके बाद यहाँ पे टू स्टेप में आपको, और आपको सिंपली क्या करना है, यहाँ पे टू स्टेप में आपको लैंड लोड नाम आपको यहाँ पे एंटर कर देना है। लैंड लोड नाम यहाँ पे एंटर करने के बाद हम सिंपली और मोबाइल नंबर आप कुछ भी दे सकते हैं या फिर नहीं भी दे सकते हैं। उसके बाद आपको कैसे देखिए यहाँ पे आपको pay to landlord account UPI payment करना है या फिर बैंक अकाउंट में, तो आप यहाँ सेलेक्ट कर सकते हैं। सिंपली हम क्या करेंगे, यहाँ पे ऐड बैंक अकाउंट करेंगे, बैंक अकाउंट में पेमेंट करना है तो सिंपली यहाँ पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे कुछ आपके जो पहले से डिफ़ॉल्ट जो भी आपने ट्रांजैक्शन किए होंगे मनी सेंड करने के लिए वो आपके सामने यहाँ पे शो होगा। तो आपको प्लस में आइकन पे क्लिक करके यहाँ से अपना बैंक अकाउंट सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे अकाउंट नंबर हो गया, यहाँ पे कंफर्म अकाउंट नंबर हो गया और यहाँ पे देख लेना है कुछ बैंक अकाउंट में आईएफएससी कोड जो कि यहाँ पे रिक्वायर्ड नहीं है। अगर आपसे यहाँ पे मांगता है आपका बैंक अकाउंट में तो आपको एंटर कर देना है। अगर आप यहाँ पे नहीं मांगता तो आपको आईएफएससी कोड एंटर नहीं करना है। फिर यहाँ पे अकाउंट होल्डर्स नाम हो गया, नाम हो गया। फिर यहाँ मोबाइल नंबर आप डाल सकते हैं। उसके बाद कन्फर्म के ऊपर क्लिक कर देना है। तो यहाँ मेरे पास जो कि पहले से बैंक अकाउंट सेव है जिसमें मनी ट्रांसफ़र करना है, तो उसके यहाँ चलिए हम यहाँ से एक बैंक अकाउंट को सिलेक्ट कर लेते हैं। सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है और जैसे ही आप कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं चूज़ पेमेंट मेथड, तो आप जो पेमेंट करना चाहते हैं pay using debit card, credit card या फिर यूपीआई से पेमेंट करना चाहते हैं, तो अगर आप डेबिट कार्ड क्रेडिट कार्ड से पेमेंट करना चाहते हैं सिंपली यहाँ टिक लगा हुआ इस तरीके से आप टिक लगा सकते हैं। उसके बाद प्रोसेस टू पेमेंट के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको थोड़ा सा वेट करना है। और उसके बाद देख सकते हैं यहाँ पे हमने जो कि डेबिट कार्ड यहाँ पे देख सकते हैं क्रेडिट कार्ड, यहाँ पर अमाउंट हमने जो कि यहाँ पे वन थाउजेंड किया है, तो देख सकते हैं आप सेवेंटी फाइव रुपीज़ यहाँ पे दिखा रहा है कि आपको यहाँ कन्वेंशन से देना पड़ेगा। और अगर आप यहाँ पे दस हज़ार तक भी करते हैं सेवेंटी फाइव रुपीज़ ही आपको देना पड़ता है। तो फिलहाल मैं यहाँ से चलिए डेबिट कार्ड से पेमेंट कर, कर यहाँ पे डेबिट कार्ड के ऊपर मैंने टिक लगाया हुआ। अगर आपको क्रेडिट कार्ड है, क्रेडिट कार्ड पर क्लिक करके देख सकते हैं यहाँ पे। और अगर आप क्रेडिट कार्ड से पेमेंट करना चाहते हैं तो पेमेंट क्रेडिट कार्ड से जब आप पेमेंट करेंगे तो यहाँ पे आपको 1.3 परसेंट का आपको जो कि चार्जेस देना पड़ेगा एक हज़ार का। तो अगर आप अगर कम अमाउंट करते हैं, दस हज़ार से कम अगर आप अमाउंट करते हैं तो आप क्रेडिट कार्ड से पेमेंट कर सकते हैं, सिर्फ आपको यहाँ पे तेरह रुपये एक्स्ट्रा लग रहा है। अगर आप डेबिट कार्ड से करेंगे तो देख सकते हैं आपको यहाँ सेवेंटी फाइव रुपीज़ आपको जो है कि यहाँ पे यहाँ पे एक्स्ट्रा लगेगा। तो सिंपल सी बात है, अगर आप यहाँ पे डेबिट कार्ड से पेमेंट करते हैं एक हज़ार से दस हज़ार तक का आपको सेवेंटी फाइव रुपये देना पड़ता है। अगर आप यहाँ से जो कि क्रेडिट कार्ड से पेमेंट करेंगे तो आपको यहाँ पर one point three percent percent का ही आपको चार्जेस देना पड़ता है। तो इस तरीके से आप जो सिंपली क्रेडिट से क्रेडिट कार्ड से पेमेंट करने के लिए आप क्या करेंगे, यहाँ पे सी बी कोड एंटर करेंगे और उसके बाद यहाँ पे जैसे उसके बाद यहाँ पे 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 टू रेंट के ऊपर क्लिक करेंगे। तो क्लिक करने के बाद आपका जो मोबाइल नंबर होगा उस, उस पर ओटीपी आएगा बैंक का, और ओटीपी एंटर करने के बाद आपका पेमेंट सक्सेसफुल हो जाएगा। वहाँ पर आपको बताया जाएगा वर्किंग थ्री से फोर डेज़ के अंदर आपका पेमेंट हो जाएगा। लेकिन मैंने ट्राई किया है इंस्टेंट पेमेंट चला जाता है, और अभी मैं इसलिए करके नहीं बता सकता हूँ कि मेरा पर्सनल ये डेबिट कार्ड नहीं है। अगर आप कमेंट कीजिए, अगर आप जो कि फुल प्रोसेस देखना चाहते हैं कंप्लीट ट्रांजेक्शन सक्सेसफुल, तो आपको मैं वीडियो बना के दे सकता हूँ। जैसा कि आपने देखा, अगर आप PhonePe से डेबिट कार्ड के थ्रू आप जो कि रेंट पेमेंट में जाकर के किसी के भी अकाउंट में बैलेंस ट्रांसफ़र कर सकते करते हैं, अगर आप एक हज़ार रुपये से लेकर के दस हज़ार तक आप ट्रांसफ़र कर सक करते हैं तो आपको वहाँ पे सेवेंटी फाइव रुपीज़ देना पड़ता है। अगर आप क्रेडिट कार्ड से ट्रांसफ़र करते हैं तो वहाँ पे वन पॉइंट थ्री परसेंट के आपको चार्जेस देना पड़ता है। तो जैसे आपने देखा, अगर आप चाहते हैं, अगर आप इतना रुपये चार्जेस नहीं देना चाहते हैं तो आप अगर आप फ़ोन भी यूज़र हैं तो आप पेटीएम भी यूज़ करते होंगे। अगर आप पेटीएम से सेम मेथड को आप यूज़ करेंगे room rent on credit card में जा करके, अगर आप वहाँ डेबिट कार्ड से आप पेमेंट करते हैं तो आपको वहाँ पे एक हज़ार रुपया में सिर्फ जो है कि आपको दस रुपया कन्वेंशन फी चार्ज आपको देना पड़ता है। अगर आप एक हज़ार रुपये ट्रांसफ़र करेंगे पेटीएम से डेबिट कार्ड से तो सिर्फ आपको वहाँ पे दस रुपया लगेगा। अगर आप तीन हज़ार करते हैं तो वहाँ पे आपको जो है कि तीस रुपया लगेगा। अगर आप PhonePe से करते हैं एक हज़ार रुपये दस हज़ार तक या दो हज़ार करते हैं, अगर आप एक हज़ार भी करेंगे मिनिमम तो आपको सेवेंटी फाइव रुपीज़ वहाँ पर देना पड़ेगा। दो हज़ार भी करते हैं सेवेंटी फाइव रुपीज़ देना पड़ेगा। अगर आप तीन तीन हज़ार भी करते हैं सेवेंटी फाइव रुपीज़ देना पड़ेगा मिनिमम आपको। लेकिन पेटीएम में सिर्फ आपको तीन हज़ार में तीस रुपया ही लगने वाला है, आपको वहाँ पे तीस रुपया ही कन्वेंशन फी आपको देना पड़ता है। तो इस तरीके से आप पेटीएम को आप यूज़ कर सकते हैं। अगर आप जो कि पेटीएम से अगर आप क्रेडिट कार्ड को यूज़ करते हैं तो वहाँ पे आपको अगर पाँच सौ से ज़्यादा आप पेमेंट करते हैं तभी आपको वहाँ पे चार्जेस लगता है, नहीं तो आपको विदाउट वहाँ पे कोई भी चार्जेस नहीं लगता है। अगर आप डिटेल में देखना चाहते हैं कि पेटीएम से आप कैसे जो कि डेबिट कार्ड क्रेडिट कार्ड को यूज़ करके आप रेंट पेमेंट कर सकते हैं या फिर क्रेडिट कार्ड से आप अपने बैंक अकाउंट में कैसे बैलेंस ट्रांसफर कर सकते हैं, तो आप कमेंट कीजिए, आपको डिटेल में मैं वीडियो बना के दे दूंगा।